को बताएंगे कि उर्दू में वाहिद जमा क्या होते हैं, ठीक है, और इनको इंग्लिश में या हिंदी में हम क्या कहते हैं। तो देखिए, आपने हिंदी में पढ़ा होगा कि एक वचन और बहुवचन पढ़ा है ना, कि लड़का, लड़के का क्या हो जाएगा लड़कों, इसी तरह से लड़की तो क्या हो जाएगा लड़कियाँ, पढ़ा है ना आपने। हाँ, वैसे ही जैसे अब आपने इंग्लिश में पढ़ा मान लीजिए गर्ल, तो उसका क्या हो जाएगा गर्ल्स यानी लड़कियाँ। हम्म, तो ये क्या होते हैं, हिंदी में इन्हें क्या बोलते हैं, एक वचन और बहुवचन। इसी तरह से इंग्लिश में इन्हें क्या बोलते हैं, सिंगुलर एंड प्लूरल, ठीक है। तो उर्दू में इन्हें क्या बोलते हैं, उर्दू में हम इन्हें बोलते हैं वाहिद और जमा। क्या बोलते हैं, वाहिद माने आपका हो गया एक वचन सिंगुलर, और जमा माने हो गया आपके बहुवचन यानी प्लूरल्स, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ क्या लिखा है, इसकी आपको थोड़ी थोड़ी डेफिनेशन दी गई है। ये मैं बहुत शॉर्ट बता रही हूँ ताकि आपको छोटे में सारी बातें समझ में आ जाए। चलिए तो पढ़ते हैं, थोड़ा आप ध्यान से पढ़ेंगे। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन होती है तो आप मुझे भी कमेंट्स कर सकते हैं। इसके अलावा अपने टीचर से भी इस मौजू पर बात कर सकते हैं। चलिए तो हम पढ़ते हैं। पहले पहले बात क्या करना है आपको, सबसे पहले अगर आपको कोई भी चीज़ समझ में नहीं आती है तो आप वीडियो को दोबारा देखा करें, क्योंकि ऐसा होता है कभी कदार हमारा ध्यान थोड़ी देर के लिए कहीं और चला जाता है जिसमें हम काफ़ी बड़ी चीज़ को मिस कर जाते हैं। इस वजह से फिर हमें वो पूरी चीज़ समझ में ही नहीं आती। इसीलिए अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन हो तो पहले आप लोग वीडियो को दोबारा देखा करें, ठीक है ना। चलिए तो आज हम पढ़ेंगे पहले वाहिद के बारे में। तो वाहिद क्या है? वाहिद वो इस्म है जो सिर्फ एक शख्स या चीज़, यानी ठीक है, यानी एक शख्स या चीज़, अब यहाँ कॉमा आना चाहिए, कॉमा नहीं लगाया आप लगा लेंगे, कॉमा उर्दू में इस तरह से लगाते हैं, ठीक है, तो आप ऐसे लगा लेंगे, चीज़ या जगह को जाहिर करे, जैसे किताब, मकान, हैवान, मदरसा, मदरसा या लड़का, औरत वगैरह, ठीक है। तो वाहिद का मतलब क्या है, वो सारी चीज़ें जो सिर्फ और सिर्फ काउंटिंग में एक हो, यानी गिनती में एक हो, ठीक है, चाहे वो शख्स हो, चाहे वो चीज़ हो, चाहे वो जगह हो, कुछ भी हो। मेरे पास एक मोबाइल है, हम्म, या मेरे पास एक किताब है, तो वो क्या हो जाएगा, वाहिद हो जाएगा। मेरे पास एक मकान है, मैं एक लड़की हूँ, ठीक है, तो क्या है एक, जहाँ पे भी एक आएगा वहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, वाहिद, ठीक है। अब हम बात करते हैं जमा की। तो देखिए वो इस्म है जिसमें यानी जिससे एक से ज़्यादा अशाख़्स, अब देखिए अशाख़्स का क्या मतलब है, शख्स की जमा, चीज़ की जमा क्या हो जाएगा, चीज़ें, क्योंकि अब यहाँ एक से ज़्यादा है ना, दो भी हो सकती हैं, तीन भी हो सकती हैं, चार भी हो सकती हैं, पाँच, दस, इन्फिनिटी कितनी भी हो सकती है, बस एक से ज़्यादा होना चाहिए, वन प्लस, ठीक है, एक से ज़्यादा होने चाहिए, तो उनको हम क्या कहेंगे, उन्हें हम जमा कहेंगे। वो इसमें है जिससे एक से ज़्यादा अशाख़्स, चीज़ें या जगहें समझी जाएं, जैसे किताबें, मेरे पास चार किताबें हैं, है ना।
मकानात, मेरे पास चार मकानात हैं, ठीक है। हैवानात, जानवर है ना, तो इस तरह से आप लोग बना सकते हैं। मदारिस, यानी कि इतने ढेर सारे मदारिस हैं यहाँ पे, मदरसे की जमा, ठीक है। अब लड़का एक वचन है यानी वाहिद है, तो लड़की यानी बहुत सारे लड़के। औरत एक औरत है, यहाँ क्या हो जाएगा, औरतें, है ना, औरतें बातें कर रही हैं, औरतें झगड़ा कर रही हैं, है ना। तो औरतें दो ही काम करती हैं, या बातें करती दिखेंगी या झगड़ा करती दिखेंगी, इसके अलावा इनके पास कोई तीसरा काम नहीं होता है ना। चलिए खैर, वगैरह वगैरह मतलब और भी ज़्यादा हो सकते हैं, ठीक है। आगे क्या लिखा है, वाहिद लफ्ज़ की जमा दो तरीक़ों से बनाई जाती है, यानी अगर कोई लफ्ज़ वाहिद है तो उसकी जमा हम दो तरीक़ों से बना सकते हैं। तो देखते हैं क्या क्या तरीक़े हैं। तो पहला हिंदी का तरीक़ा है, जैसे किताब से किताबें, मकान से मकानों, मदरसे से मदरसा से मदरसे या मदरसों, ठीक है। ये तरीक़ा हो गया आपका हिंदी का तरीक़ा, ठीक है। अब हम देखते हैं दूसरा तरीक़ा क्या है हमारा। तो देखिए यहाँ लिखा है दूसरा तरीक़ा फ़ारसी या अरबी ज़बान का है, ठीक है, उसके मुताबिक है, जैसे किताब का कुतुब हो जाएगा, मकान का मकानात हो जाएगा, मदरसे का मदारिस हो जाएगा वगैरह, ठीक है। अब देखिए आप कहेंगे मैम हमें कैसे पता चलेगा, तो देखिए बेटा ये सारी चीज़ें प्रैक्टिस से आती है, जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करेंगे आपको अच्छे से आने लगेगा। हम्म और दूसरी चीज़ ये होती है कि हमें जो लफ्ज़ है उसके रूट का पता होना चाहिए। अगर वो लफ्ज़ फ़ारसी या अरबी ज़बान से लिया गया है तो उसकी जमा जब हम बनाएंगे तो कोशिश यही करेंगे कि हम उसकी जमा फ़ारसी या अरबी तरीक़े से ही बनाएं। अगर वो हिंदी के से लिया गया वर्ड है तो हम उसकी जमा हिंदी तरीक़े से भी बना सकते हैं, है ना। तो देखिए अब यहाँ लिखा ज़ैल में फ़ारसी अरबी तरीक़े पर Waheed Jama दी गई है। तो अब देखिए यहाँ आपको फ़ारसी और अरबी तरीक़ों पर ही दी गई है। यहाँ आपका किताब से किताबों, तालीम से तालीमों नहीं किया गया है, ठीक है। यहाँ आपको फ़ारसी और अरबी की तरह से ही दी गई है। देखिए आपको अगर किताब का किताबों या तालीम का तालीमों करना है तो आपको क्या करना है, जो वर्ड है उसके आगे वाव और नून होने को ऐड कर देना है, वो आपका किताबों। अब जैसे मान लीजिए आपने क्या लिखा, ये लिखा किताब, ठीक है। अब इसमें वाव और नून गुन्ना ऐड कर दीजिए, ये देखिए तो आपका कैसे बन जाएगा, किताब बे वाव नून गुन्ना, किताबों, हो गया नहीं हो गया। तो हिंदी का तरीका तो बहुत आसान है, या किताबों लिखना है या किताबें लिखना है तो आपको ये हमज़ा और नून गुन्ना ऐड करना होता है, किताबें। हम्म, अब जैसे आपने लिखा किताब और उसके साथ ये जमा कर दिया तो ये आपका किताबें हो जाएगा। तो इस तरह से हमेशा याद रखिए जो आपका हिंदी का वा-, Waheed Jama बनाने का तरीका है उसमें कोई बड़ी चीज़ नहीं है। या तो आपको ऐसे करके हमज़ा ये और नून गुन्ना ऐड करना होता है, या फिर आपको वाव और नून है नून गुन्ना ऐड करना होता है। बस ये दो तरीके हैं हिंदी से बनाने के। फ़ारसी बनाने के थोड़े मुश्किल होते हैं, तो इसीलिए हम फ़ारसी पर ही बताएंगे। तो चलिए हम आपको बता देते हैं। तो देखिए जैसे अब यहाँ वाहिद लफ्ज़ है आला, आला माने इंस्ट्रूमेंट, तो अब देखिए क्या हो जाएगा, आले, है ना, ये सेम ही रहेगा, इसमें कोई चेंजेस नहीं आएंगे।
अब क्या है आयत, तो क्या हो जाएगा आयात, ठीक है। एहसान क्या हो जाएगा एहसानात। इसी तरह से देखिए तालीम क्या हो जाएगा तालीमात। तसनीफ़, तसनीफ़ होता है कोई भी राइटिंग, जो कोई चीज़ लिखी जाए तो उसको क्या कहते हैं तसनीफ़ात। आपका क्या लिखा है तकलीफ़, है ना, तो तकलीफ़ का क्या हो जाएगा तकालीफ, यानी हमें बहुत सारी तकलीफ़ें हैं। एक तकलीफ़ पेट में दर्द हो रहा है, हम्म, तकालीफ यानी बहुत सारी तकलीफ़ें, जैसे पेट में भी दर्द है, सर में भी दर्द है, सब जगह दर्द है, है ना, तो क्या हो गई तकालीफ, यानी उसकी जमा बन गई, ठीक है। चलिए आगे पढ़ते हैं। अखबार, ठीक है, पता है आपको अखबार खुद एक जमा वर्ड है, खबर की जमा है अखबार। खे बे रे खबर, खबर की जमा होता है अखबार और अखबार की जमा होता है अखबारात, ठीक है। जिस्म, जिस्म की जमा क्या हो गई अजासिम। उसके बाद उस्ताद, उस्ताद माने आपके टीचर, टीचर की जमा क्या होती है असातिज़ा। खातून, खातून, खातून की क्या हो जाएगी ख़वातीन, ठीक है। उसके बाद आपका क्या है आफत, तो क्या हो जाएगा आफात। ख़त, खुतूत, ठीक है। इसके बाद अमीर, अमीर का क्या हो जाएगा उमरा। दफ्तर, दफातिर। फिर क्या है आपका इश्तिहार, तो क्या हो जाएगा इश्तिहारात। फिर क्या है रुबाई, तो क्या हो जाएगा रुबाइयात। तो इस तरह से आप आराम से सारे कर सकते हैं, ये आपके पेपर में भी आते हैं तो आप लोग इनको ध्यान से देखेंगे। इसी तरह से असर, असर से क्या होगा असार, ठीक है, आसार। तो अब जैसे मैंने इससे, मेरे इस दवा ने असर किया, हम्म, तो असर एक वर्ड होता है सिंगुलर, अब उसको आसार बनाना है कि बहुत सारे आसार हो गए उसके, है ना। ऐसी रूह, रूह का क्या हो जाएगा अराह। उसके बाद बाग, बाग का क्या हो जाएगा बागात, ठीक है। ज़ायर, ज़ायर का क्या हो जाएगा ज़ायरीन, हम्म, इसी तरह से बेगम, बेगमात। सबब, सबब का हो जाएगा असबाब। तो आप कर सकते हैं आसानी से, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ लिखा है ताजिर, ठीक है, ताजिर का क्या हो जाएगा तिजार। उसके बाद क्या लिखा है सबक, सबक का हो जाएगा असबाक। फिर तर्जुमा, तर्जुमा क्या क्या हो जाएगा तराजिम। फिर क्या हो जाएगा सुल्तान, फिर क्या हो जाएगा सलातीन। तस्वीर, तसावीर, शायर, शोरा, है ना, तोहफ़ा, तहाइफ, शरीफ, शुरफा। तो इस तरह से मैंने काफ़ी सारे वर्ड्स आपको एग्जाम्पल के तौर पे बता दिए हैं, आप लोग इसे देख सकते हैं। इसके अलावा भी मैं आपको और वर्ड्स के लिए अगली बार और वीडियो डाल दूंगी, इसके ऊपर अपलोड कर दूंगी, तो आप लोग ले लेंगे। इसके लिए मैंने एक अलग से पोर्शन बनाया है आपका ग्रामर का पोर्शन, ठीक है। तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाके ग्रामर के प्लेलिस्ट को जब भी खोलेंगे तो आपको उसमें ग्रामर से रिलेटेड सारी चीज़ें मिल जाएंगी। चलिए तो आज की वीडियो को हम यहीं ख़त्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.